दोस्तों, हम भारतीय चीख रहे हैं और चिल्ला रहे हैं कि बहिष्कार करो चीनी प्रोडक्ट्स का, लेकिन लगता है कि हम सिर्फ चीख ही सकते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। क्योंकि किसी चीज़ का बहिष्कार करने के लिए हमारे पास दूसरा ऑप्शन होना चाहिए, हमारे पास चीनी चीज़ों का भारतीय विकल्प होना चाहिए, लेकिन नहीं तो अब क्या करें। कुल मिलाकर फिर वही चीन का रास्ता। दोस्तों, चीन इतना नीच है, वो एंजॉय करता है भारत के साथ बिलियंस का बिजनेस और पीठ पीछे हमारे जमीन पर धीरे धीरे कब्जा भी जमाता है। इन सारी चीज़ों को एंजॉय करता है चीन, पता है क्यों? क्योंकि हम भारतीय आलसी हैं। ये आपको बुरा लग सकता है पर असलियत यही है। हम भारतीय आलसी हैं, आराम परस्त हैं और करप्शन के गुलाम हैं। हमसे हार्डवर्क और ईमानदारी की अपेक्षा इतनी आसानी से नहीं की जा सकती। इतना टेंशन चल रहा है बॉर्डर पे और अब भी हमारे पास चीनियों को देने के लिए जवाब नहीं है। दोस्तों, भारतीय कंपनी को पीछे छोड़ शंघाई की कंपनी आती है और Delhi Meerut rapid transit corridor का ठेका ले जाती है। चीनी multinational civil construction firm Shanghai tunnel engineering company limited S T E C ने भारतीय कंपनी को पीछे छोड़ Delhi Meerut rapid transit corridor का ठेका हासिल कर लिया और इस ठेके के तहत S T E C new Ashoknagar और साहिबाबाद के बीच पाँच दशमलव छह किलोमीटर लंबे टनल का निर्माण करेगा। दोस्तों, इस ठेके के लिए पांच कंपनियों ने बोली लगाई थी, लेकिन सबसे कम ग्यारह सौ छब्बीस करोड़ की बोली एस टी ई सी की थी। इस प्रक्रिया में कुल पांच राष्ट्रीय और बहुराष्ट्रीय बोलीदाताओं ने भाग लिया था, लेकिन सबसे कम दाम के बोली लगाकर एस टी ई सी ने इसे हासिल कर लिया। एन सी आर टी सी द्वारा बताए गए वित्तीय बोलियों के परिणामों के अनुसार सभी बोलीदाताओं की स्थिति कुछ इस तरह है। अफकॉन्स इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड भारत की चौदह सौ करोड़, टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड का तेरह सौ छियालीस करोड़, गुलेरमक तेरह सौ छब्बीस करोड़, फिर लेटसन एंड टुर्बो लिमिटेड ग्यारह सौ सत्तर करोड़ और Shanghai tunnel engineering company S T E C का ग्यारह सौ छब्बीस करोड़। तो अब आप समझ लीजिए कि कितना कम बोली लगाकर शंघाई टनल वाले इस प्रोजेक्ट को हथिया लिया भारत से। एन सी आर टी सी ने पिछले साल नवंबर में पहले भूमिगत नागरिक निर्माण पैकेज के लिए बेसिक बोलियां आमंत्रित की थी और इस अनुबंध पैकेज के लिए तकनीकी बोलियां सोलह मार्च दो हज़ार बीस को खोली गई थी। Company Delhi Ghaziabad Meerut R T S corridor पर टी बी एम द्वारा कट और कवर विधि का उपयोग करते हुए न्यू अशोकनगर में साहिबाबाद यू पी रैम तक ट्विन टनल को डिजाइन और उसको निर्माण करेगी और इसके अलावा कंपनी आनंद विहार में एक अंडरग्राउंड स्टेशन का निर्माण भी करेगी। एन सी आर टी सी द्वारा स्वीकृति पत्र एल ओ ए जारी करने के बाद एस टी ई सी को एक हजार पचानवे दिनों में अशोकनगर और साहिबाबाद के बीच सुरंग बनाने का काम पूरा करना होगा। दोस्तों, कॉन्ट्रैक्ट के शर्त के अनुसार टनल का काम टी बी एम द्वारा कट और कवर विधि के माध्यम से ही किया जाएगा। अब आप सोच के देखिए कि इतना बड़ा कंस्ट्रक्शन देश की राजधानी से हो रहा है मेरठ तक, और ये करने के लिए किसी भी भारतीय कंपनियों की बोली स्वीकृति नहीं हो पाई, उसने इतनी बोली ही नहीं लगा पाई और नहीं भी लगा पाई तो हमें अपने देश के लोगों को ही ये काम देना था और इस टाइम में जरूरत थी देश के ही लोगों को रोजगार दिया जाए। लेकिन ये जो डिसीजन हुआ है ये बेहद खराब डिसीजन हुआ है। हमें हमारे देश में रोजगार रखने की ज़रूरत है और कोरोना के वजह से पूरी तरीके से हमारी इकोनॉमी नीचे की तरफ जा रहा है और इसके पीछे सरकार के साथ साथ हमारी भी बहुत सारे खामियां हैं। हम अपने आप को अनुशासित नहीं कर पा रहे हैं और लालच का मोह नहीं छोड़ पा रहे हैं।
हम सब अपनी विलासिता और आलस्य के साथ साथ करप्शन से जूझ रहे हैं। हमसे अगर कोई कहे कि ईमानदारी से कम से कम रेट में काम करो, देश के लिए काम करो, तो शायद ये हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। और यही कारण है चीन जैसे देश हमारे देश में एंट्री कर रहे हैं और हमारे यहाँ के लोगों का जो भी रोजगार है वो छीन रहे हैं और धीरे धीरे भारत पर भी ये अपना आधिपत्य जमा रहे हैं। अगर जल्द ही भारत सरकार ने इसके ऊपर नजर नहीं डाली तो आने वाली सिचुएशन बहुत खराब हो सकती है। दोस्तों, इकोनॉमी ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ नहीं है और याद रखिए, success is not equal to happiness. दोस्तों, अगर फाइनेंस आपके पास है इसका मतलब ये नहीं कि आप सक्सेसफुल हो, और अगर आपको सक्सेस मिल गई है इसका मतलब ये नहीं कि आप हमेशा खुश रहेंगे। दोस्तों, खुश रहने के लिए ज़रूरी है अपनी स्वाधीनता बनाए रखना, अपने आप के ऊपर आत्मनिर्भर रहना और स्वतंत्र रहना, और इन सारी चीज़ों के अभाव से हम आर्थिक गुलामी का शिकार बन रहे हैं। दोस्तों, इससे बचने के लिए जरूरी है कि देश के युवा जागे और विलासिता आलस्य को छोड़कर हार्डवर्क के पीछे आए। अगर हम सब अपने अपने स्वार्थों के प्रति पूरी तरीके से बिछ जाएंगे तो यकीन मान के चलिए आने वाले समय में हमारे आने वाले पीढ़ियों के लिए बहुत ही खराब होने वाला है। दोस्तों, अगर आपको ये संदेश सही लगा और लगता है कि सही मायने में चीन का बहिष्कार होना चाहिए तो आप भी ये वीडियो को जितना हो सके शेयर करें और इस वीडियो को देख के लोगों को पता चले कि ये वो वक्त है कि देश को देश की जरूरत है, ना कि विदेश की। दोस्तों, अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।